Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त। उम्मीद करता हूं आप सब लोग मस्त होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे और बढ़िया से एंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ को। ठीक है, लाइफ को एंजॉय करने का मजा तभी है बच्चों जब आप क्या कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग एक स्टेप आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टू की तरफ। D.Pharma first year के जो स्टूडेंट्स हैं उनका चैप्टर नंबर टू है, और जो B.Pharma के स्टूडेंट्स हैं उनका जो चैप्टर नंबर टू है उसमें भी Voumetric analysis, जिसमें एसिड बेस्ड titration के बारे में जिक्र है। तो अगर ये वॉल्यूम, Voumetric analysis या titration का अगर basic concept क्लियर नहीं है तो एसिड बेस्ड titration भी आप लोगों को अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो ये basic concept को बहुत अच्छे से दिमाग में डाल लें कि एक्चुअली होता क्या है। तो आओ देखते हैं। ठीक है, तो चैप्टर हमारा जो D.Pharma first year है उनके पूरे कोर्स में ही चलेगा volumetric titration and gravimetric analysis. Step by step हम आगे बढ़ेंगे। ये चैप्टर कॉमन रहेगा B.Pharma first year and D.Pharma first year वाले बच्चों के लिए। तो समझते हैं Voumetric analysis और titration क्या होता है। तो titration मतलब हम लोग क्या डालें दिमाग में कि titration क्या चीज है, क्या है ये। तो इसको समझने के लिए मैं छोटा सा एक एग्जांपल लूं। अगर मैं बोलूं तुम लोगों से कि एक बीकर है, ठीक है, उसके अंदर पानी था, पानी डाल लिया, लेट तुमने हंड्रेड एम एल पानी डाल लिया इसके अंदर। अब तुमने क्या किया, तुमको सपोज नहीं पता है, मैंने इसमें क्या कर लिया, एक चम्मच वन टी स्पून, टीएसपी मतलब टी स्पून, एक चम्मच क्या डाल दी, शुगर डाल दी। एक चम्मच क्या डाल दी, शुगर डाल दी। अब ये बीकर लेकर के मैं तुम्हारे पास आ गया, अब ये बीकर लेकर के मैं तुम्हारे पास आ गया। मैंने कहा इस बीकर में बताओ शुगर का, बताओ शुगर का कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ऑफ शुगर। तो उम्मीद करता हूं कंसंट्रेशन हिंदी में कहते हैं सांद्रता, है ना, सांद्रता, कंसंट्रेशन ऑफ शुगर कितनी है। अब तुम्हें पता ही नहीं है ना, अननोन, मैं तो ग्लास लेके आ गया तुम्हारे पास, तुम्हें पता ही नहीं उसके अंदर कितने उसकी शुगर की क्या है, कंसंट्रेशन है। कंसंट्रेशन मतलब सांद्रता, है ना, यानी कि कंसंट्रेशन को हम लोग या तो निकालेंगे मोलैरिटी की टर्म में, या निकालेंगे मोलैलिटी की टर्म में, पढ़ा होगा नॉर्मेलिटी, है ना। ये सारे क्या हैं, कंसंट्रेशन को चेक करने का, यानी कि कितनी कंसंट्रेशन है किसी सॉल्यूशन की इन टर्म्स ऑफ, या तो मोलैरिटी निकालते हैं कैपिटल एम, या मोलैलिटी निकालते हैं छोटा एम, या नॉर्मेलिटी के टर्म में निकालते हैं। तो अगर मैं तुम्हारे पास लेके आ गया कि बताओ इसके अंदर शुगर की कितनी कंसंट्रेशन है, कैसे चेक करोगे?
कैसे चेक करोगे? चलो आओ थोड़ा सा इसको और समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा इजी एग्जांपल लेते हैं। देखो वॉल्यूमेट्रिक, तो हमारा जो हेडिंग ही है वो हेडिंग क्या है, वॉल्यूमेट्रिक। क्या हेडिंग है हमारे पास? हमारे पास जो हेडिंग है वो हेडिंग है Voumetric analysis. एनालिसिस मतलब पता है ना, एनालिसिस मतलब क्या होता है, जांच करना। एनालिसिस का मतलब जांच करना, और वॉल्यूम, किसी वॉल्यूम की हम लोग क्या करेंगे, जांच करेंगे, उसकी कंसंट्रेशन कितनी है। थोड़ा इसको और समझ लेते हैं, अच्छे से समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली है क्या। जैसे कि सपोज मैं तुम्हारे पास आया और मैंने तुमसे कहा कि ये एक स्टोन है, क्या है ये, पत्थर का टुकड़ा दे दिया मैंने, कहा बताओ इसका वेट कितना है। अब तुम लोग खटाक से तुम्हारा दिमाग चल जाएगा, अरे इसका वेट बड़ा आसान है, क्या करोगे इसके वेट के लिए, है ना। तुम कहोगे सर ये तो हमको पता है। अरे तुम क्या कहोगे, सर ये तो आसान है, हम लोग क्या करेंगे, एक तराजू ले लेंगे, एक तरफ इसको रखेंगे, दूसरी तरफ हम लोग क्या रखेंगे, वेट। जो हमारे वेट होते हैं हम उन वेट को रखना स्टार्ट करेंगे, है ना। एक किलो का रखा, फिर एक किलो का रखा, जैसे ही अगला एक किलो का रखा, हमने देखा इसका वेट ज़्यादा हो गया, तो हम लोग क्या करेंगे, जो एक किलो का है उसको हटा देंगे, यहाँ से रखेंगे, फिर 500 ग्राम का रखेंगे। अब देखा कि अभी भी ये नीचे है, हमने फिर 250 ग्राम का रखा, ठीक है। हमने देखा अभी भी ये नीचे, हमने फिर और 50 ग्राम का रखा, हमने देखा अब ये क्या हो गया, दोनों बैलेंस हो गया। क्या हो गया, ये बैलेंस हो गया। तो तुमने देखा ये कितना हो गया, one plus one two and five and कितना हो गया, टू पॉइंट एट के जी हो गया। ये बात समझ में आ रही है? तो तुमने यहां पर क्या किया, एक अननोन, ये क्वांटिटी क्या थी, अननोन थी, उसको तुमने नोन यानी कि उसका वेट एग्जैक्ट पता लगा लिया, जो हमारे पास नोन वेट थे, जिनका हमें वेट पता था, जिनका हमें वेट पता था। तो ये वाली क्वांटिटी क्या कहलाएगी, नोन कहलाएगी। नोन मतलब जिनको जानते हैं, और ये क्या है, अननोन। अननोन मतलब जिसको नहीं जानते, जिसको नहीं जानते। कुछ बच्चे कह रहे थे सर हिंदी में, तो देखो मैं बच्चों को बता दूं आपको, मैं जब एक्सप्लेन करता हूं कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं हर एक चीज़ को हिंदी में बोलूं। जब मैं किसी चीज़ को हिंदी में एक्सप्लेन कर रहा हूं तो आप लोग उसको पॉज करके वहां पे लिख लें कि इसका मीनिंग हिंदी में ये है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हर एक वर्ड का मीनिंग लिख पाना हिंदी में पॉसिबल नहीं हो पाता है। क्लियर होगी बात? ठीक है। तो अब ये बात तो मोटी मोटी बात समझ में आ गई। सेम चीज हम यहां पर करेंगे, एक सोल्यूशन अननोन होगा, एक सोल्यूशन नोन होगा, उसकी हेल्प से हम अननोन सॉल्यूशन की क्या होगा, क्वांटिटी पता करेंगे। आओ समझते हैं इसको थोड़ा सा और डिटेल में, ठीक है। इसका एक एग्जांपल लेते हैं।
ओके, आगे आते हैं हम लोग, ठीक है। देखो बच्चों, इसको जरा समझ लें हम लोग, समझते हैं जरा इसको। आ, हम लोग titration लैब में जब होते हैं तो लैब में हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, लैब में हम लोग क्या करेंगे पता है ना, ये क्या होती है, दिस इज ब्यूरिट, ये क्या है, दिस इज ब्यूरिट, ये क्या है, ब्यूरिट है, ठीक है ना, ये क्या है, ब्यूरिट है। इस ब्यूरिट में हम लोग क्या करते हैं, एक सॉल्यूशन भरेंगे और इस बीकर में एक दूसरा सॉल्यूशन भरेंगे। अब कौन सा सॉल्यूशन कौन सा होता है समझना जरा बात को, बहुत ध्यान से यहां देखना कि हम लोग क्या करने जा रहे हैं। ये नीला नीला हो गया, कलर चेंज कर लेते हैं। ओके, देखो ये जो मेरे पास फ्लास्क होता है, ठीक है, इस वाले नीचे वाले कंटेनर में जर्नली, जर्नली हम वो सोल्यूशन लेते हैं, जैसे मैंने लेके आया था क्या शुगर का सोल्यूशन, कि इसके अंदर कितनी कंसंट्रेशन है वो बताओ। तो इसके अंदर जनरली हम लोग उसी को रखते हैं अननोन। सोल्यूशन कैसा है इसके अंदर, अननोन, ठीक है। अननोन क्या है उसकी, कंसंट्रेशन अननोन है। क्या अननोन है, कंसंट्रेशन। बट इसका वॉल्यूम कितना है, इसका वॉल्यूम कितना है वो मेरे को पता है। सपोज वॉल्यूम मैंने इसका ले लिया है हंड्रेड एम एल, एग्जाम्पल की तरफ समझा रहा हूं। तो इस वाले सॉल्यूशन का नीचे वाला जिसका मेरे को कंसंट्रेशन पता करना है, यानी कि ये वो वाला हो गया, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि ये बीकर था, इसका सौ एम एल का पानी था, इसके अंदर कुछ चीनी थी, कितनी चीनी थी मुझे नहीं पता, वॉल्यूम तो पता है ना, पानी की सौ एम एल का सॉल्यूशन है। सेम कंडीशन यहां पर मेरे को इस वाले में इसका वॉल्यूम पता है, ठीक है, लेकिन इसका कंसंट्रेशन कितना होगा मेरे को नहीं पता। अब मैं क्या करता हूं, ऊपर इस ब्यूरेट में <clears throat> इस ब्यूरेट में एक दूसरा सॉल्यूशन लेता हूं मैं, ठीक है, इस ब्यूरेट के अंदर एक मैं दूसरा सॉल्यूशन लेता हूं, इसके अंदर जो सॉल्यूशन लूंगा उसकी कंसंट्रेशन मेरे को पता है, कंसंट्रेशन पता है, है ना। सपोज मैंने वन मोलर कोई सॉल्यूशन ले लिया, वन मोलर, अच्छा ब्यूरेट को जब मैंने भरा, इस सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन कितना है, वन मोलर, ठीक है ना, कंसंट्रेशन मेरे को पता है। इस ब्यूरेट को जब मैंने भरा तो लेट इस ब्यूरेट का मार्क जो था यहाँ पर पचास, फिफ्टी एम एल तक इसको पूरा क्या कर लिया मैंने, फिल कर लिया, पचास एम एल तक पूरा फिल कर लिया। अब बात को समझना जरा, होगा क्या, ठीक है, अब इसका कंसंट्रेशन मेरे को पता है, पचास एम एल तक फिल कर लिया, मैं इसको यहां से खोल दूंगा और धीरे धीरे ब्यूरेट से जो ऊपर वाला सॉल्यूशन है नीचे आके गिरना स्टार्ट हो जाएगा। अब होगा क्या, एक समय ऐसा आएगा कि नीचे वाले सॉल्यूशन का कलर चेंज हो जाएगा। क्या चेंज हो जाएगा, कलर कलर क्या हो गया, चेंज हो गया। देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग एग्जांपल के तौर पे ये डार्क ब्लू था, ये लाइट ब्लू हो गया। ये इंडिकेट करता है, ये क्या इंडिकेट करता है कि मेरी रिएक्शन पूरी हो गई है। इसका भी क्या मतलब है मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। पहले बात समझते हैं। जैसे ही इसका कलर चेंज हुआ मैं इसको बंद कर देता हूं और ये मार्क लगा दिया यहां पर। अब ऊपर था 50, ठीक है, लेट मान लेते हैं कि यहां पर आते आते ये रह गया कितना, 15 एम एल ही बचा, और मतलब यहां से लेके यहां तक, यहां से जीरो था, जीरो से लेके यहां कितना बचा हुआ, 15 एम एल। तो 50 में से 15 घटा दूंगा, इस 50 में से 15 को घटा दूंगा तो मेरे पास ये वाला एम एल आ जाएगा, ठीक है ना। कितना आ जाएगा ये, 35 एम एल आ गया। तो यानी कि इस वाले सॉल्यूशन का कितना वॉल्यूम इस्तेमाल हुआ, 35 एम एल। तो मेरे को इसका कंसंट्रेशन तो पता ही था, कंसंट्रेशन मतलब मोलैरिटी, इस सॉल्यूशन को मैं 1 नाम दे देता हूं और इस सॉल्यूशन को 2 नाम दे देता हूं। तो molarity of solution number 1 पता थी मेरे को, volume of solution number 1 पता चल गई, 35 एम एल इस्तेमाल हुई। ओके, इस वाले सॉल्यूशन में वॉल्यूम मेरे को पता है, यानी कि इसको मैं नाम दे देता हूं we to. अब कितना कंसंट्रेशन है, यानी कि कितनी मोलैरिटी है, कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं, वो मेरे को पता करने हैं। तो ठीक है, अब जरा बात समझते हैं कि आखिरकार हमने अब इनको क्या करेंगे, हम लोग इक्वेट कर देंगे, यानी कि M one V one equal to M two V two कर देते हैं। क्यों, आखिरकार क्यों हमने इनको दोनों को इक्वेट कर दिया, ये भी एक सवाल है कि आखिर इनको हमने इक्वेट क्यों कर दिया। तो आप समझते हैं इसको थोड़ा सा इक्वेट क्यों किया। छोटा सा एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज मैं यहां पर एक डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूं, छोटा सा एग्जांपल लेते हैं एसिड बेस्ड titration से, तो इजीली समझ में आ जाएगा। ये बीकर था, सपोज इसके अंदर क्या है, मेरे पास H प्लस आयंस है, मेरे पास यहाँ पे कुछ, अ, सॉल्यूशन मौजूद है, कैसा है, एसिडिक है, और कैसा है, H प्लस आयन मौजूद है। अब मुझे नहीं पता कि कितने H प्लस आयन है। सपोज लेट, लेट यहां पर H प्लस आयन कितने हैं, 1000 है, समझने के लिए, ठीक है। अब होगा क्या, इसको मैंने पूरा भर दिया है, इसके अंदर कौन होता है, बेस होगा। फिर इसके अंदर कौन होगा, बेस होगा। एसिड बेस titration में अगर नीचे एसिड है तो ऊपर बेस होता है, अगर नीचे बेस है तो ऊपर एसिड होता है। डिटेलिंग में समझेंगे उसको। अब अगर यहाँ 1000 है तो रिएक्शन पता है ना, H प्लस और OH माइनस मिलके क्या बनाते हैं, H2O बनाते हैं। क्या बनाते हैं, H2O बनाते हैं। तो यहां से OH आता रहेगा, जैसे ड्रॉप बाय ड्रॉप डालेंगे OH यहां पर आकर के गिरता रहेगा। जैसे ही यहां पर थाउजेंड OH आ जाएंगे। तो इस वाले बीकर के सारे H प्लस क्या हो गए, खत्म हो गए। इस वाले बीकर के सारे H प्लस क्या हो गए, खत्म हो गए। अब होगा क्या, अब यहां पर काम स्टार्ट होता है इंडिकेटर का। सपोज यहां पर एक इंडिकेटर रखा हुआ है, इसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, इंडिकेटर पड़ा हुआ है। वो इंडिकेटर कैसा है मेरा, एच आई एन, ये इसका फॉर्मूला होता है, मतलब फॉर्मूला रखा है कि इसके अंदर H प्लस आयंस है और बाद बाकी क्या है, मतलब पूरा फॉर्मूला है इसका। अब जैसे ही यहां पर एक एक्स्ट्रा OH आयन आके गिरेगा, कौन गिरा आकर के एक्स्ट्रा OH आयन, जैसे ही यहां से OH आयन गिरेगा, ये OH आयन इससे इसके H प्लस को खींचेगा और क्या बना लेगा, H2O। और ये बाद बाकी जो इंडिकेटर था मेरा वो कैसा हो गया, नेगेटिव आयन में कन्वर्ट हो गया। इंडिकेटर की यही खासियत होती है, जब ये आयनाइज होगा, जब ये क्या होगा, आयनाइज होगा, दो बातें हो सकती हैं। क्या बातें होंगी यहां पर, जब ये आयनाइज होगा, अगर ये कलर्ड है तो कलरलेस हो सकता है। मान लो ये कलरलेस था तो ये क्या हो जाएगा, जैसे ही आयन में टूटेगा तो ये कलर दे देगा। क्या दे देगा, कलर दे देगा। जैसे ही एक्स्ट्रा OH गिरा, यानी कि जितने H प्लस थे इसके अंदर वो सारे कंज्यूम हो गए हैं, यानी कि मेरी रिएक्शन खत्म हो गई है। जितने H प्लस थे वो सारे क्या हो गए, कंज्यूम हो गए। इस वाले ऊपर से जो OH आ रहे थे उसने सारे H प्लस खा लिए। जो एक्स्ट्रा OH आया वो इस इंडिकेटर के H प्लस से रिएक्ट करके इस इंडिकेटर को तोड़ा और इंडिकेटर ने क्या दे दिया, कलर। यहां से मेरे को एक सूचना मिल गई, एक इंडिकेशन मिल गया कि इसके अंदर के सारे जो आयंस थे वो क्या हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, मेरी रिएक्शन कंप्लीट हो गई है। उल्टा भी हो सकता है, ऐसा हो सकता है कि कलर सॉल्यूशन हो और वो, अ, कलरलेस हो जाए, है ना, इस तरफ कलर हो और ऐसे टूटने पे कलर हो जाए, कुछ भी हो सकता है। जैसे सिचुएशन आएगी हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। तो देखो यहाँ सिंपल सी बात क्या होगी, अब ऑब्वियसली बात है जितने आयंस H प्लस के थे उतने ही तो OH के ऊपर से आके यहाँ पे गिरे आकर के, और जो एक्स्ट्रा गिरा वो इसने ले लिया और हमको पता चल गया क्या कि मेरी रिएक्शन खत्म हो गई है। तो अगर मोल्स की बात करूं मैं, फॉर्मूला क्या होता है याद है, M equal to number of moles N upon volume, है ना। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो जरा, एम इंटू वी। तो देखो जितने मोल्स OH के ऊपर से गिरे उतने ही मोल्स तो नीचे H प्लस के कंज्यूम हुए, इसके मोल्स और इसके H प्लस के मोल, यानी कि इसके moles number of moles N और इसके नंबर ऑफ मोल्स दोनों आपस में क्या थे, बराबर हो गए। जैसे ही एन बराबर हुआ तो देखो M one V one equal to क्या हो जाएगा, एम टू वी टू, क्योंकि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स क्या हैं, बराबर थे। तो बात समझ में आई क्यों हमने M one V one equal to M two V two किया। सेम इसी तरीके से अगर नॉर्मेलिटी के केस में निकालेंगे तो N one V one equal to क्या कर देंगे, एन टू वी टू कर देंगे। देखेंगे जब डिटेल में पढ़ेंगे तो एक आध न्यूमेरिकल लेंगे और वहां से इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई।
Titration क्या है? एक अननोन सॉल्यूशन का, एक अननोन सॉल्यूशन का जो इसके अंदर था उसका कंसंट्रेशन पता करना है। क्या पता करना है? कंसंट्रेशन, सांद्रता, ठीक है ना। इसका वॉल्यूम पता है, ऊपर कितना वॉल्यूम इस्तेमाल हुआ वो पता है, हमने ऊपर वाले, अ, ब्यूरेट में कितने कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन डाला हमको वो पता है, यानी कि इसका मोलैरिटी पता है, इसकी वॉल्यूम पता चल गई, नीचे वाले का वॉल्यूम पता था, नीचे वाले का कंसंट्रेशन ढूंढ लिया हमने ये वाला फॉर्मूला लगा करके। ये बात समझ में आ गई अच्छे से, उम्मीद कर रहा हूं ये बात समझ में आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कर सकते हो, मैं कोशिश करूंगा उसको नेक्स्ट लेक्चर में इसके कुछ डाउट्स वगैरह क्लियर करने के लिए। ओके, अब यहां पर कुछ टर्मिनोलॉजी है। टर्मिनोलॉ-, टर्मिनोलॉजी मतलब कुछ टर्म्स हैं जो हमको समझ लेने हैं, इसको ये कहते हैं, इसको ये कहते हैं। आओ देखते हैं, ठीक है, ओके। तो देखो यहां पर क्या-क्या चीजें हैं। पहले एक टर्म आता है टाइट्रेंट। देखो जो सॉल्यूशन का हमें मोलैरिटी और वॉल्यूम दोनों चीजें पता है, यानी कि जो हम बीकर में डा-, इसमें ब्यूरेट में डाल रहे हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं टाइट्रेंट। नहीं दिख रहा तो मैं यहां लिख देता हूं, क्या बोलते हैं, टाइट्रेंट। जिसका कंसंट्रेशन हम पता कर रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं टाइट्रेट और एनालाइट। क्या बोलते हैं, टाइट्रेट और एनालाइट। बात क्लियर हो गई। दूसरी चीज, हमने जो इसके अंदर एक केमिकल डाला जिससे कि जैसी रिएक्शन कंप्लीट हुई उसने अपना कलर चेंज करके हमें यह बता दिया कि रिएक्शन कंप्लीट हो गई है। ऐसे एक चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, इसके अंदर एक चीज डाली जाती है, दैट इज योर इंडिकेटर। क्या कहते हैं उसको हम लोग, इंडिकेटर, है ना। इंडिकेटर को सूचक भी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। उसके बाद देखो टाइट्रेंट, टाइट्रेट या एनालाइट, इंडिकेटर। अब इसमें एक टर्म इस्तेमाल होता है, जैसे ही कलर चेंज हुआ, जैसे ही कलर चेंज हुआ, कलर का चेंज होना, जैसे ही कलर चेंज हुआ उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट। तो इसको थोड़ा सा मैं यहां लिख देता हूं, है ना। तो कलर चेंज, कलर चेंज, ठीक है ना, कलर चेंज को एंड पॉइंट कहा जाता है, है ना। जिस, जैसे ही जिस पॉइंट पे आके कलर चेंज होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट। इसमें एक आता है इक्विवेलेंस पॉइंट। क्या होता है, इक्विवेलेंस पॉइंट। अच्छा यार गौर से देखो, जब H प्लस और OH, मतलब ऊपर से OH गिरा, उसने H प्लस पूरे खा लिए, कलर देने के लिए ऊपर से एक्स्ट्रा OH को आना पड़ेगा। जब एक्स्ट्रा OH आएगा तब कलर आएगा, यानी कि हम कहीं ना कहीं इसके अंदर OH थोड़े से, थोड़े से बहुत मामूली से एक्स्ट्रा आ रहे हैं, तो वो एंड पॉइंट हुआ। लेकिन जिस पॉइंट पर, मतलब एक पॉइंट ऐसा होगा कि H और OH दोनों क्या हो गए, जितने H प्लस उतने ही OH माइनस, लेकिन उस पॉइंट पे कलर नहीं आएगा, है ना। कलर आने के लिए एक एक्स्ट्रा OH को आना पड़ेगा। जिस पॉइंट पे ये दोनों बराबर हो जाते हैं उसको हम लोग कहते हैं इक्विवेलेंस पॉइंट। उसको हम लोग क्या कहते हैं, इक्विवेलेंस पॉइंट। ये सारी बातें अभी आगे आ जाएंगी पॉइंट्स के टर्म में। तो ये कुछ मेन मेन बातें थी। हमें एक titration में क्या-क्या चाहिए होगा, एक टाइट्रेंट चाहिए होगा, एक टाइट्रेट चाहिए होगा या एनालाइट चाहिए होगा, एक इंडिकेटर चाहिए होगा। अब उसमें एक एंड पॉइंट आएगा, एक इक्विवेलेंस पॉइंट भी हो सकता है। ये बातें समझ में आ रही हैं, क्लियर है, ओके, ठीक है। ये सारा मैंने क्या किया तुमको समझाया। अब घबराने की जरूरत नहीं है, मैंने इसको पॉइंट्स में लिख करके समझाया हुआ है। चलते हैं, बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। अब तुम लोग इसको क्या कर सकते हो, इन, इन पॉइंट्स को नोट कर सकते हो और अपनी कॉपी में उतार करके एग्जाम के लिए तैयार कर सकते हो। कॉन्सेप्ट सारा मैंने वहां दे दिया है। अब समझते हैं titration क्या है, ठीक है। चैप्टर टू है Voumetric analysis एंड, या फिर इसको कह लो titration. Titration क्या है, इट इज द प्रोसीजर, एक प्रोसीजर है टू डिटरमाइन, हमें जांचना है, डिटरमाइन करना है द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। ये देखो क्या नापना है हमें, सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन जांचना है ऑफ नोन वॉल्यूम। मैंने बताया था, बैक आओ, हाँ, जिसका हमें कंसंट्रेशन जांचनी थी, इसकी कंसंट्रेशन चेक करनी थी, इसकी वॉल्यूम तो हमको पता थी ना, वॉल्यूम पता थी, बस वही बात बोल रहा है ये, ठीक है, कि कंसंट्रेशन जांचनी है सॉल्यूशन की ऑफ नोन वॉल्यूम, जिसका वॉल्यूम क्या है, नोन है, by reacting it with standard solution. जो ब्यूरेट में हमने डाला उसका नाम क्या रखा, ये क्या है, जो टाइट्रेंट होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन भी कहते हैं। ये हमारा स्टैंडर्ड होता है, हमें पता है कितनी इसकी वैल्यू है और कितनी नहीं है।
ओके, ठीक है, of another substance whose concentration is known, उसका कंसंट्रेशन हमको पता है। तो titration क्या है, सिंपल सी भाषा है, इसको चाहो तो अपनी लैंग्वेज में भी बना के लिख सकते हो, हिंदी में दिमाग में डाल लो कि हम लोग एक अननोन सॉल्यूशन का जिसका वॉल्यूम पता होता है उसका कंसंट्रेशन ढूँढने की कोशिश करते हैं by the help of standard solution of known concentration. Volume तो जब बाद में पता चल जाएगा उसका जब वो रिएक्ट करेगा, ठीक है। अगला टर्म आ गया, देखो क्या है, टाइट्रेट और एनालाइट। क्या आ गया, टाइट्रेट और एनालाइट। थोड़ा सा कलर चेंज कर लें, ओके, टाइट्रेट और एनालाइट। तो टाइट्रेट और एनालाइट, ठीक है। It is a solution whose concentration is not known. Titrate या एनालाइट क्या चीज है, कंसंट्रेशन इसका नहीं पता है, नॉट नोन और टू बी डिटरमाइंड, जिसका कंसंट्रेशन हमें जांचना है। Titrant, it is a solution whose concentration is known. इसको कहां डाला था, ब्यूरेट में। टाइट्रेंट को कहां भरा था, ब्यूरेट में भरा था, याद आया। और इसको हमने कहां भरा था, बीकर में लिया था। क्लियर है बातें, okay. Types of titrant, titrant यानी कि जिसकी हेल्प से हम लोग, टाइट्रेंट यानी कि इसकी हेल्प से हम लोग टाइट्रेट को, कंसंट्रेशन को जांचने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहां पर एक, आ, थ्योरेटिकल एक पॉइंट आता है। टाइट्रेंट एक्चुअली दो कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं, एक प्राइमरी टाइट्रेंट होता है और एक सेकेंडरी टाइट्रेंट होता है। मोटी मोटी एक चीज बता दूं मैं, अगर जो प्राइमरी होते हैं, ये जो प्राइमरी है हमारे, ये एकदम प्योर फॉर्म होती है, एकदम प्योर फॉर्म, काफी कॉस्टली होते हैं, काफी कॉस्टली होते हैं, तो इनका इस्तेमाल उतना नहीं किया जाता है। इनकी हेल्प से हम सेकेंडरी बना लेते हैं, ये है ना काफी इसके मुकाबले सस्ते होते हैं। जैसे मान लो, आ, दस बीस किलो इसका हम लोगों ने बनाया, इसका वो पता चला दो तीन लाख का बन रहा है, वही दस बीस इसकी हेल्प से हम ये बना लेते हैं, तो इसका दस बीस किलो पता चला दस बीस हजार का ही बन रहा है। तो कहीं ना कहीं सेकेंडरी वाले हमारे थोड़े से उतने प्योर नहीं होते, बट काम चल जाता है, बट काम चल जाता है, ठीक है ना। तो, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको लिखना पड़ेगा आपको एग्जाम में। प्राइमरी टाइट्रेंट क्या होता है, these solution are made from primary standard, ठीक है ना, एकदम pure form, primary standard substance, जो सब्सटेंस अपने प्योर फॉर्म में है उससे बना रहे हैं। These solution are made from secondary standard substance, यानी कि इसकी हेल्प से हम एक दूसरा सब्सटेंस बनाते हैं, उससे हम लोग फिर इसको प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है।
ओके, आगे आते हैं। ये क्या बोल रहा है, एक्सट्रीमली प्योर। कैसा है ये? एक्सट्रीमली प्योर 99.9%, नॉट वेरी प्योर, उतना प्योर नहीं होता है ये। लेस और नॉट रिएक्टिव, ये रिएक्टिव नहीं होगा। ऐसा ना मान लो सोल्यूशन रखा हुआ है तो इजीली एयर में किसी पार्टिकल से, मतलब ऑक्सीजन से किसी और से जल्दी रिएक्ट नहीं करेगा, क्योंकि अगर ये रिएक्ट कर जाएगा तो जो मेरा वॉल्यूम हम जांचने जा रहे हैं वो उतना एक्यूरेट वॉल्यूम जांच के, मतलब कंसंट्रेशन जांच के नहीं देगा। ये इसके मुकाबले थोड़ा सा ज्यादा रिएक्टिव होता है, चीप हो गया, सस्ता हो गया, तो ऑब्वियसली बात है थोड़ा सा हो जाता है। Not hygroscopic, important point. Surrounding से हाइग्रोस्कोपिक का मतलब मॉइस्चर, ठीक है ना, हाइग्रोस्कोपिक मतलब मॉइस्चर सोखना, हाइग्रोस्कोपिक मतलब मॉइस्चर। देखा ना बरसात में जो नमक होता है, पहले ही बता चुका हूं मैं, नमक क्या करता है, आसपास से पानी खींच लेता है और गीला गीला सा हो जाता है। ऐसे सब्सटेंस को हाइग्रोस्कोपिक कहा जाता है। ये हाइग्रोस्कोपिक नहीं होते, ये कुछ हद तक हाइग्रोस्कोपिक हो सकते हैं। Rarely gets contaminated due to, uh, due to, uh, less reactivity. Actually due है, uh, बहुत ही कम कंटेमिनेट होते हैं, जैसे मैंने बताया था रिएक्टिव नहीं है तो इजीली सराउंडिंग में किसी मॉलिक्यूल से या एटम से रिएक्ट नहीं करेंगे। जब रिएक्ट नहीं करेंगे तो जल्दी से कंटेमिनेट नहीं होंगे। ये उसके कंपैरिजन में हो सकते हैं। Use, uh, use to standardize secondary standard, इनको इस्तेमाल किया जाता है इनको बनाने के लिए, ठीक है। Secondary standards and other reagents को <coughs> बनाने के लिए हम इनका इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल देख लें, ऑक्सैलिक एसिड है, पोटेशियम डाइक्रोमेट है, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट है, और भी होते हैं। यहाँ पर अगर हम देख लें, इनको बनाया जाता है कुछ खास एनालिटिकल एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल है N O H, K O H, K M N O four, ठीक है ना। तो ये तुम्हें पता होना चाहिए जनरली प्राइमरी टाइट्रेंट क्या होते हैं और सेकेंडरी टाइट्रेंट क्या होते हैं। ये प्योर फॉर्म होती है, प्योर फॉर्म की हेल्प से हम एक दूसरे बना लेते हैं, ठीक है, बट ये उतने प्योर नहीं होते हैं। बात समझ में आ गई? जब लैब में जाओगे तो इसके बारे में और समझोगे। इनको हर बारी हमें क्या करना पड़ता है, जांचना पड़ता है, बट इसको हर बारी जांचने की जरूरत नहीं होती है। फिलहाल थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी बातें याद रखें, जब आप लैब में जाएंगे तो चीजें और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। चलें आगे। ओके, अब कह रहा है types of titration, very important चीज। हम लोगों ने titration जो समझी वो एसिड बेस के हिसाब से समझी। क्या केवल एसिड बेस ही titration होते हैं? Titration कई सारे होते हैं। कैसे पता चलेगा? देखो, पहला है acid base titration. It is a titration in which an acid और base और basic titrant react with an analyte, या तो एसिड या बेसिक टाइट्रेंट एनालाइट के साथ क्या करता है, रिएक्ट करता है, ठीक है। और वो क्या होगा एनालाइट, अगर टाइट्रेंट मेरा एसिड है तो एनालाइट मेरा बेस होगा, टाइट्रेंट मेरा, टाइट्रेंट मेरा बेस है तो एनालाइट मेरा एसिड होगा, है ना। समझाया था ना स्टार्टिंग, अगर ऊपर OH है तो नीचे H प्लस होंगे, ऊपर H प्लस है तो नीचे OH माइनस होंगे। कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक titration, ये सारी बातें अभी जस्ट एक लाइन में खत्म कर रहा हूं मैं, ये सारे के सारे डिटेल में है, ये सारे के सारे डिटेल में है। बी, ठीक है ना, B.Pharma और D.Pharma दोनों में धीरे धीरे क्या आएंगे, डिटेल में आएंगे, तब मैं इनको पूरी तरह डिटेल में समझाऊंगा। मेन मेन अभी कॉन्सेप्ट समझ लो। देखो यहां पर क्या था मेन चीज, यहां पे हमें क्या होता है, कलर की चेंजिंग आती है, उससे पता चलती है चीजें। यहां पे देख लो क्या हो रहा है, this type of titration involve the metal ligand complex reaction. यहां पर क्या होगा, मेटल और लिगेंड, क्या तुम लोगों ने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर नाइन है जो एनसीईआरटी का क्लास ट्वेल्थ का कोऑर्डिनेशन कंपाउंड याद है, उसमें मेटल लिगेंड्स के आपस में रिएक्शंस हैं, कुछ मेटल लिगेंड्स के कंपाउंड्स हैं। तो यहां पर जब मेटल और लिगेंड्स के बेस पर, उनके रिएक्शन के बेस पर अगर हम लोग पता लगाएं किसी का कंसंट्रेशन, तो उसको कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक titration कहते हैं। प्रेसिपिटेशन titration, यहां पर क्या होगा, प्रेसिपिटेट बनेंगे। क्या बनेंगे, प्रेसिपिटेट। जब दोनों को मिलाओगे तो सॉलिड फॉर्मेशन होगा, है ना, पाउडर फॉर्म का सॉलिड बनना स्टार्ट होता है, ठीक है। In this titration the analyte and the titrant react to form precipitate. यहां पे क्या बनते हैं, प्रेसिपिटेट बनते हैं। तो इसका नाम क्या पड़ गया, प्रेसिपिटेशन titration. डिटेलिंग करेंगे आगे जब हम इसको पढ़ेंगे फुल डिटेल में। रिडॉक्स, रिडॉक्स मतलब समझ ही रहे हो क्या होगा, या तो ऑक्सीडाइजिंग होगी या चीज रिड्यूस होगी, ठीक है ना। In this the titrant is an oxidising और रिड्यूसिंग एजेंट। जो टाइट्रेंट होता है या तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा या रिड्यूसिंग एजेंट होगा, समझते हो ना। ऑक्सीडाइज और रिड्यूस होना अपचयन उपचयन बोलते हैं शायद हिंदी में, हिंदी का देख लेना, ठीक है ना। ऑक्सीडाइज और रिड्यूस, इन रिड्यूसिंग एजेंट का क्या होता है, इस्तेमाल होगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिडॉक्स titration. तो फोर टाइप की titration है, वेरी इजी। मैं बता दूं, जब एसिड बेस का इस्तेमाल होगा फिर से तो एसिड बेस titration, जब मेटल लिगेंड, ये ध्यान रखना है, जब मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होगा तो कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक titration, जब प्रेसिपिटेट बनेंगे क्या बनेगा, प्रेसिपिटेट बनेगा तो प्रेसिपिटेट titration, जब ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट का इस्तेमाल होगा तो हम लोग क्या कहेंगे, रिडॉक्स titration, है ना। सिंपल, पूरा पूरा याद नहीं करना, मेन पॉइंट को पकड़ लो और अपना काम आसान हो जाता है। क्लियर है बातें, चले आगे, ओके।
ओके, एंड पॉइंट मैं बता चुका था अभी एंड पॉइंट क्या है, फिर से देखते हैं। In titration the completion of titration, completion मतलब जब मेरा titration कंप्लीट हो जाएगा। इसकी जगह लिख सकते हो, जिन बच्चों को इसमें लिखने में दिक्कत है, when reaction complete in titration, जब रिएक्शन क्या होती है, कंप्लीट होती है, ठीक है ना, आ, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट बोलते हैं। कैसे पता चलेगा एंड पॉइंट आ गया है? जो मेरा एनालाइट होगा वो अपना कलर बदल देता है। The end point is detected by some physical changes. Physical मतलब, फिजिकल मतलब ऊपरी चेंजेस होते हैं ना, कलर, स्मेल, इस टाइप की चीजों को क्या बोलते हैं, फिजिकल चेंजेस बोलते हैं। टेस्ट, कलर, स्मेल, जिसको हम लोग फिजिकली महसूस कर सकते हैं उसको हम बोलते हैं physical changes. Produced by the solution by itself, या खुद से कर सकता है, या और by the addition of auxiliary reagent. बच्चों ये ऑक्सिलरी का मतलब होता है सहायक, सपोर्टिंग, है ना, सहायक या सपोर्टिंग। तो ऑक्सिलरी वर्ड पसंद नहीं आ रहा है, टफ लग रहा है तो हटा देना, ठीक है ना। By addition of an reagent, सीधा लिख सकते हो by addition of a chemical known as indicator, ऐसा लिख देना। क्लियर है टॉपिक को, लेकिन कॉन्सेप्ट को दिमाग में डाल लो, ठीक है। ऑक्सिलरी मतलब क्या होता है, सपोर्टिंग। इक्विवेलेंस पॉइंट मैंने बताया था, जिनको याद होगा अच्छी बात है, वरना यहां समझते हैं। It is a stage in which the amount of reagent added. बच्चों रिएजेंट का मतलब एनी केमिकल, ठीक है ना। तो यहां पर रिएजेंट का मतलब हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, टाइट्रेंट की बात कर रहे हैं, जो टाइट्रेंट ऊपर से आ रहा है। जो टाइट्रेंट हमने ऐड किया is exactly and stoichiometrically. Stoichiometry का मतलब, स्टोइचियोमेट्री क्या होता है देखो बताता हूं, आ, मैंने उससे पहले समझाया शायद। H two plus N two give N H three, ठीक है ना। ये बैलेंस नहीं है अभी, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे एन के दो हैं, एन का एक ही है, तो यहाँ जैसे टू करूंगा तो ये हाइड्रोजन क्या हो गया, सिक्स हो गए, तो यहाँ थ्री करूंगा तो ये जो नंबर देख रहे हो आगे, इसके आगे कुछ नहीं है, मतलब वन है। इन नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टोइचियोमेट्रिक कोएफिशिएंट बोलते हैं। जब नंबर वाइज दोनों बराबर हो जाएं, जो मैंने बताया था कि, है ना, जो मैंने क्या बताया था, जब मैंने बताया था तुम लोगों को, स्लाइड है सेवन, और हम लोग आते हैं थोड़ा सा वापस यहाँ पर, तो देखो मैंने क्या बताया था, वो सिचुएशन जब H plus और OH आपस में क्या हो जाती हैं, बराबर हो जाती हैं। एंड पॉइंट तो तब आता है जब OH एक्स्ट्रा आता है। बात समझ में आ रही है, पकड़ लिए, ठीक है ना। तो हम लोग इक्विवेलेंस पॉइंट कब आता है, जब मेरे पास H plus और OH यानी कि दोनों आपस में मोल वाइज कैसे हो जाएं, बराबर हो जाएं। क्लियर है? तो वही बोल रहा है equivalence to the amount of reacting substance, यानी कि जो मेरा अमाउंट ऑफ रिएजेंट ऐड कर रहा हूं मैं is exactly and stoichiometrically equivalent, बराबर है amount of the reacting substance, जो सब्सटेंस रिएक्ट कर रहा है उसके बराबर हो जाए इन टाइट्रेटेड सॉल्यूशन। ये मैंने एग्जांपल के लिए समझाया था, इसका मतलब नहीं है कुछ, ठीक है।
नोट, नोट देखो इंपॉर्टेंट है, the end point and the equivalence point may not be identical. मैंने बताया था एंड पॉइंट में थोड़ा सा ऊपर निकल जाता है क्योंकि उसको एक्स्ट्रा आयन चाहिए होते हैं कलर देने के लिए, इक्विवेलेंस पॉइंट पहले आ जाता है। तो कह रहा है दोनों आइडेंटिकल, आइडेंटिकल मतलब एक समान नहीं होंगे, दोनों इक्वल नहीं होंगे। क्यों? Because end point is usually detected only after adding slight, slight मतलब हल्का सा एक्सेस ज्यादा, किसका? टाइट्रेंट। टाइट्रेंट जब हल्का सा ज्यादा डालेंगे तभी तो कलर आएगा, तो एंड पॉइंट थोड़ा सा बाद में आता है। The difference between these two will fall within the experimental error. अगर एरर आपने पढ़ रखे हैं तो ये जो थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है इसको हम लोग एरर के थ्रू क्या कर लेते हैं, दूर कर लेते हैं। हमें पता है कि ये एरर है हल्का सा, ठीक है ना। तो इक्विवेलेंस पॉइंट कौन सा पॉइंट होगा, जो कॉन्सेप्ट समझाया जब हमारे पास ये दोनों बराबर हो जाएं, लेकिन इस पॉइंट पे कलर नहीं आएगा। कलर आने के लिए हमें एक्स्ट्रा आयन डालने पड़ेंगे, जिसके बाद क्या होगा, कलर आता है। जब कलर आ जाएगा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? एंड पॉइंट और इक्विवेलेंस पॉइंट क्लियर हो गया? ओके, चलते हैं आगे, हम लोग देखते हैं इंडिकेटर्स। उम्मीद है समझ गए होगे इंडिकेटर्स क्या है। एन ऑक्सिलरी सब्सटेंस, फिर बता रहा हूं ऑक्सिलरी लिखा जाता है, ठीक है, कोई और अच्छा सेंटेंस वर्ड मिलता नहीं है, तो ऑक्सिलरी मतलब सपोर्टिंग सब्सटेंस, डायरेक्ट लिख दो एक सब्सटेंस है, any substance, any substance added to analyte, कोई एक ऐसा सब्सटेंस जो ऐड करेंगे, uh, for physical detection of completion of titration. कुछ टर्मिनोलॉजी है, डायरेक्ट चाहो तो याद कर सकते हो। titration मेरा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है, उसको ये बताएगा, डिटेक्ट करने में हेल्प करेगा, ठीक है। The indicator should give a clear colour change. Indicator ऐसा होना चाहिए कि कलर चेंज बिल्कुल क्लियर हो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि मतलब लाइट पिंक से हल्का सा डार्क पिंक हुआ, पहले लाइट पिंक था फिर हल्का सा हल्का सा डार्क हुआ, पता ही नहीं चलेगा चेंज हुआ कि नहीं हुआ। क्लियर कट ऐसा होना चाहिए कि एकदम क्लियर कट चेंज आए। बात समझ में आ गई? ओके, तो देखो यहां पर कुछ बातें अब हम लोग कर लें, ये सब जनरल बातें हो गई। अब जरा देखते हैं क्या इंडिकेटर सिर्फ इसी टाइप के होते हैं या किसी और तरीके से भी हम लोग चेक कर सकते हैं कि मेरा titration कंप्लीट हो गया है। आओ देखते हैं। Different method to determine the end point, और इसको हम कह सकते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंडिकेटर्स। अलग-अलग टाइप में अलग-अलग चीजों का इंडिकेटर का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अभी तक हमने सिर्फ कलर वाला देखा था, देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा। पीएच इंडिकेटर, पीएच मतलब पता ही है ना, पीएच क्या होता है, potential of hydrogen, H plus ions. The pH indicator is a substance that, uh, that it changes its color in response to a chemical change. ये एक ऐसा इंडिकेटर होगा, ऐसा सब्सटेंस है जो चेंज करता है अपना कलर को in response to a chemical change, ठीक है।
आगे क्या कह रहा है, एन एसिड बेस इंडिकेटर, ये हमारे एसिड बेस की बात करना चाह रहे हैं भाई साहब। An acid base indicator changes its colour depending on the pH. जैसे अभी हमने देखा था, जो एग्जांपल दिया था वो एग्जांपल कहीं ना कहीं तुम्हारा यहाँ पर आ जाएगा। बड़ा ही कॉमन एग्जांपल है इसका, फिनोफ्थलीन। वही H प्लस टूटेगा, यानी कि जैसे वो बेसिक हुआ तो उसने OH ने उससे H प्लस खींचे और उसने अपना कलर दे दिया, ठीक है। A drop of indicator is added to the titration at the start. कह रहा है इंडिकेटर को शुरुआत में ही एक ड्रॉप डाल दिया जाता है, ठीक है, एक या दो ड्रॉप डाले जाते हैं। As the reaction completed the colour changes, जैसे रिएक्शन कंप्लीट होगा कलर चेंज हो जाएगा। इसकी तो हमने बात करके ही समझाया है पूरा टॉपिक, तो ये तो अच्छे से आ गया होगा। देखते हैं आगे थोड़ा सा। Potentiometer, potentiometer I think physics में क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा ना, पोटेंशियोमीटर वही चीज है। हो क्या रहा है, it is an instrument that measure the electrode potential of the solution. Solution के अंदर क्या पड़ा हुआ है, इलेक्ट्रोड पड़े हुए हैं, उनका पोटेंशियल नापेगा ये। अब ये कहां पर और कैसे इस्तेमाल होते हैं वो मत सोचना अभी। इस तरीके से भी हम लोग इंडिकेटर का इस्तेमाल करते हैं इसको, वो चीज इंपॉर्टेंट है अभी। These are used for titration based on redox reaction. तो कहां पर हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, जब रिडॉक्स titration होगा तब potential of the working electrode will suddenly change as the end point is reached. जो उसका पोटेंशियल है, मतलब रीडिंग है, एकदम से बदल जाती है। पोटेंशियोमीटर लगा रखा है, मान लो एक रीडिंग दे रहा है, दे रहा है, एकदम से दूसरी रीडिंग दे देगा खटाक से। जैसे उसकी एकदम से रीडिंग बदलेगी वैसे इसका हम समझ जाएंगे क्या हो गया, एंड पॉइंट आ गया है। अब डिटेल में समझेंगे कि कैसे ऐसे होता है, जब रिडॉक्स titration को पढ़ेंगे डिटेल में तब उसके बारे में भी समझेंगे। फिलहाल इसको बस समझ लो कि इस तरीके से भी इंडिकेटर इस्तेमाल होते हैं। नेक्स्ट है पीएच मीटर। पीएच है ना, मीटर, मीटर मतलब नापना, पीएच को नापने वाला। It is a potentiometer that uses an electrode whose potential depend on the amount of H plus ion. यहां पर क्या है, यहां पर भी सेम वही चीज है, लेकिन यहां पर जो उसका पोटेंशियल है, देखो ये चीज इंपॉर्टेंट है, पोटेंशियल डिपेंड्स ऑन, पोटेंशियल किस पे डिपेंड कर रहा है, सोल्यूशन में जो H प्लस आयन प्रेजेंट है उसके ऊपर उसका पोटेंशियल डिपेंड कर रहा है। उस पोटेंशियल को नापेगा कौन, पोटेंशियोमीटर नापेगा, ठीक है। This allows the pH of the solution to be measured throughout the titration. अब पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है, हमको पता है इतने कंसेंट, इतना H प्लस आयन है तो इतना पोटेंशियल, इतना H प्लस आयन है तो इतना पोटेंशियल, इतना H प्लस आयन है तो इतना पोटेंशियल। तो थ्रू आउट क्या रहा है, थ्रू आउट द titration, पूरी titration के दौरान हमको उसके H प्लस का पता चलता रहता है कि कितना H प्लस आयन का कंसंट्रेशन है। क्लियर है? At the end point there will be a sudden change in measured pH. जो पीएच हम लोग नाप रहे हैं या नापा हुआ है उसमें एकदम से सडन चेंज आएगा, एकदम से बदलाव आता है, उसका पीएच जो है खटाक से बदलेगा एकदम से, ठीक है ना। तो पीएच मीटर नाम आ गया इसका। This method is more accurate than the indicator method and is very automated, ठीक है।
इजीली ऑटोमेटेड, हम लोग इजीली ऑपरेट कर सकते हैं और इसकी एक्यूरेसी काफी ज्यादा है। तो फिलहाल यहाँ पे क्या समझना है हमें, पोटेंशियल किस पे डिपेंड करेगा, H प्लस आयन पे, और जो मेजर्ड पीएच होगा वो एकदम से चेंज होगा। पीएच की वैल्यू एकदम से खटाक से चेंज होगी। पीछे क्या चेंज हुआ था पोटेंशियल मीटर, उसमें जब, आ, चाहे वो क्या था पोटेंशियल, है ना, पीछे जो था हमारा पोटेंशियोमीटर में इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल एकदम से चेंज हुआ था, यहाँ पर एकदम से क्या चेंज हो रहा है, पीएच, पीएच की वैल्यू खटाक से एकदम से चेंज हो रही है। ये छोटी-छोटी बातें दिमाग में रखनी कि इनमें आपस में डिफरेंस क्या है। चलें आगे, कंडक्टेंस। कंडक्टेंस मतलब कंडक्टिविटी, कोई कितना कंडक्ट कर रहा है। तो the conductivity of a solution depends on the ions. हमें एक चीज बहुत पता है, जिस तरीके से तार के अंदर इलेक्ट्रॉन चलते हैं और इलेक्ट्रॉन की वजह से उस तार की कंडक्टिविटी, अ, होती है, वैसे ही एक सोल्यूशन के अंदर जो आयंस होते हैं उसके आयंस की वजह से एक सोल्यूशन की कंडक्टिविटी होती है, ठीक है। तो जो conductivity of solution depends on the ions present in it during many titration, कई सारे titration में the conductivity changes significantly. Significantly मतलब इतनी ज्यादा चेंज होती है कि हम लोग उसको मेजर करें और अपनी चीजों को जांच सकते हैं। That is during an acid base titration the H plus and OH ions react to form neutral H2O. This change the conductivity of solution. Obviously बात है, आयंस खत्म हो गए, वो H2O में बदल गए, तो उसके अंदर आयंस तो खत्म हो गए ना, उसकी कंडक्टिविटी में जमीन आसमान का अंतर आ जाएगा। हम उस कंडक्टिविटी को नाप करके भी क्या कर सकते हैं, अपना इंडिकेशन ले सकते हैं। जब तक H प्लस आयंस थे उसके अंदर OH माइनस आयंस, तब तक कंडक्टिविटी दिखा रहा होगा। जैसे OH माइनस, OH माइनस आयंस गायब हो गए, वैसी कंडक्टिविटी खत्म हो गई होगी उसकी। <coughs> कलर चेंज, कलर चेंज का हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, solution changes colour without any. अच्छा हाँ, ये वो चीज नहीं है। कई बार कुछ सॉल्यूशन खुद से ही ऐसे होते हैं कि जैसे ही उसके अंदर वो आयंस खत्म हो गए वो अपने आप से कलर बदल देता है, अलग से इंडिकेटर डालने की जरूरत नहीं पड़ती है, उसकी बात कर रहा है। In some reaction the solution changes colour without any added indicator. हमने यहां पर कोई इंडिकेटर अलग से नहीं डाला है, ठीक है ना। This is often seen in redox titration. ऐसा कहां देखने को मिलता है, रिडॉक्स titration में देखने को मिलता है। फॉर इंस्टेंस, फॉर इंस्टेंस मतलब for example, when the different oxidation states of the product and reactant produce different color. Example दे रहा है कि जो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं वो अलग-अलग कलर, है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट समझते हो ना, ऑक्सीडेशन स्टेट है ना, जैसे कि Cl का माइनस, ये इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है, O2 माइनस इसका माइनस टू का ऑक्सीडेशन स्टेट है, Na प्लस इसका प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है ना, चार्ज जो होता है उसी को क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट कहते हैं। और एक बड़ी खासियत है, सेम एटम अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट में अलग-अलग कलर भी देते हैं। पढ़ेंगे तो इसको जब डिटेल में तो वहां पे देखेंगे कौन-कौन से इसके एग्जांपल्स हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन स्टेट बदल रहा है, जिसकी वजह से क्या बदल रहे हैं, कलर चेंज हो जा रहा है। ओके, नेक्स्ट प्रेसिपिटेशन, ये तो पता ही हमें क्या बनेगा यहाँ पर, प्रेसिपिटेट बन जाएगा। In this type of titration the strength of the solution is determined by its complete precipitation. Precipitation कैसा हो जाएगा, कंप्लीट होगा with a standard solution of another substance, वो कंप्लीट प्रेसिपिटेट हो जाएगा, ठीक है। उससे हमें उसका क्या पता चलती है, स्ट्रेंथ का पता चलता है कि उसकी कितनी स्ट्रेंथ है। ओके, तो ये हमारे पास जो छह टाइप के क्या थे, हम लोग, अ, छह टाइप से इंडिकेटर्स कह सकते हैं, छह अलग टाइप के इंडिकेटर्स हैं जिनको हम लोग Voumetric analysis में यूज करते हैं ये देखने के लिए जब एंड पॉइंट आ जाता है। तो छह टाइप के इंडिकेटर्स हैं जिससे हमें पता चलता है क्या कि एंड पॉइंट आ चुका है। Okay, condition for volumetric analysis, जब Voumetric analysis कर रहे हो तो क्या-क्या कंडीशंस फॉलो होंगी, तो आओ देखते हैं। The reaction between the titrant and titrate must be expressed, मतलब जब हम रिएक्शन लिखे, जैसे अभी हम लिख रहे थे, है ना, हम लोग क्या लिख रहे थे, H plus plus O H minus हमको क्या दे रहा था, एच टू ओ। तो रिएक्शन ऐसा हो कि रिएक्शन लिख सके, ऐसा ना हो कि रिएक्शन लिखने में ही ना आए, ठीक है। The reaction should be practically instantaneous, तुरंत होनी चाहिए एकदम से, खटाक से। अगर बहुत धीमी हो रही है, है ना, हम कलर डाल रहे हैं, कलर बहुत धीमा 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 चेंज हो रहा है, हम देख नहीं पा रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आ पाएगी। एकदम इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस मतलब क्षणिक, एकदम चुटकियों बजाते मतलब क्षणिक, सेकंड्स ऑफ सेकंड्स में हो जाना चाहिए। There must be a marked change in some physical और chemical property of the solution at the end point. End point आने पर, जैसे ही एंड पॉइंट आएगा वैसे ही कुछ ऐसा चेंज आना चाहिए जिससे कि हम लोग उसको जांच पाए, ऑब्वियसली बात है। An indicator should be available which should sharply define the end point. Indicator ऐसे होने चाहिए जो हम इजीली अवेलेबल हो और शार्पली तुरंत, एकदम ऐसा है ना, जैसे मान लो कलर नहीं था फिर एकदम से कलर दे दिया, तो एकदम चमक आनी चाहिए कि हाँ पता चल जाए खटाक से एकदम कि क्या हो गया, एंड पॉइंट आ गया है। बात समझ में आ रही है? ओके, तो ये कुछ कंडीशंस हैं Voumetric analysis की, ये जब फॉलो होंगी तभी हम Voumetric analysis को कर पाएँगे, यानी कि titration को कर पाएँगे। बात समझ में आ गई? ओके, तो ये था हमारे पास Voumetric analysis की इंट्रोडक्शन, basic concept, ठीक है ना। मतलब इतना बेसिक पता होना चाहिए कि Voumetric analysis में ये सब चीजें होती हैं। अंदर जो हमने टाइप्स ऑफ titration पढ़े वो अपने आप में बड़े-बड़े टॉपिक हैं, उनके लिए अलग से एक एक पूरा फुल लेक्चर लगेगा, ठीक है, उनको भी डिटेल में देखेंगे। फिलहाल एक्चुअली होता क्या है, जो मैंने स्टार्टिंग बताया था कि Voumetric analysis हम लोग करते कैसे हैं, क्या चीज जांच रहे हैं, किसकी हेल्प से जांच रहे हैं, ये बिल्कुल माइंड में एकदम क्लियर कट अपने रख लेना।
कोई डाउट है कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो मुझसे, ठीक है ना। तो मैं उसको जो नेक्स्ट लेक्चर बताऊंगा तो उसमें अगर कुछ बहुत ज़्यादा डाउट्स होंगे तुम लोगों के, तो उस डाउट्स को मैं वहां पर क्या लूंगा, ले लूंगा और कवर करने की कोशिश करूंगा। बात समझ में आ रही है? थोड़ा सा कुछ बच्चों को ये डिफिकल्ट लगता है, ठीक है, डिफिकल्ट उन बच्चों के लिए ज़्यादा हो जाता है जिनको मोलैरिटी, नॉर्मेलिटी इनकी बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। तो कोशिश करें थोड़ा सा मोलैरिटी नॉर्मेलिटी को पहले थोड़ा सा पढ़ लें, ताकि जब इसमें बार बार मोलैरिटी नॉर्मेलिटी मैं कह रहा हूं तो उसका मीनिंग समझ में आए कि एग्जैक्टली ये बात क्या बोली जा रही है। बात क्लियर हो गई? क्लियर है? ठीक है, जो पॉइंट्स मैंने दिए हैं सफिशिएंट है। अगर आता है Voumetric analysis लिखने के लिए तो इतने जो पॉइंट्स हैं इतने लिखोगे तो तुम्हारे आठ नंबर के या जो क्वेश्चंस होते हैं उनके लिए सफिशिएंट है ये, इससे ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। सारे टॉपिक कवर कर रहा है बेसिक का, ठीक है ना। तो क्या करना है, नोट्स बनाओ इसके, ठीक है, सारे पॉइंट्स नोट करो, पढ़ो और रिवाइज करो। Okay, all the best.